डियर स्टूडेंट्स, वर्चुअल यूनिवर्सिटी में स्टडी करने के दौरान तालीम के हवाले से किसी भी किस्म की कन्फ्यूजन की सूरत में आप मॉडरेटेड डिस्कशन बोर्ड, ईमेल और सपोर्ट सिस्टम के ज़रिए इंस्ट्रक्टर से अपने सवालात पूछ सकते हैं। ताहम स्टूडेंट्स को मशवरा दिया जाता है और इनसे तवक्को की जाती है कि वो अपने सवालात पूछते हुए बेहतरीन तरीक़ों का इस्तेमाल करें। आइए इस सिलसिले में वीडियो ट्यूटोरियल देखते हैं। ऑनलाइन तरीक़े तालीम में टीचर से अपना सवाल पूछने के सिलसिले में कम्युनिकेट करते वक्त कुछ अहम अनासर को मलहूज़ खातिर रखना ज़रूरी है। इनमें से कुछ के बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। नंबर एक, क्लैरिटी यानी वजाहत के साथ कम्युनिकेट करना। जब भी मुमकिन हो सिंगल मौजू पर मैसेज भेजें। मैसेज के सेंटेंस का आगाज़ इस तरह से करें कि वो पिछली कॉरेस्पॉन्डेंस से मुतल्लिका हो या उस मैसेज का मकसद वाज़ेह हो। मैसेज लिखते हुए मौजू और मकसद पर तवज्जो को मरकूज़ रखें। अपने ख़यालात को एक मंतकी अंदाज से तरतीब दें। नंबर दो, मौजू बामायनी होना चाहिए, यानी गैर मुतल्लिका अल्फाज से इज्तिनाब करना। मौजू मायनी खेज़ लेकिन मुख्तसर रखें। मौजू को हमेशा कंटेंट के मुताबिक होना चाहिए। हाय, हेलो या हेल्प जैसे सिंगल अल्फाज का इस्तेमाल ना करें। नंबर तीन, रीडेबिलिटी यानी पढ़ने के काबिल। रीडेबिलिटी का होना इसलिए ज़रूरी है ताकि इंफॉर्मेशन को काबिल फ़हम बनाया जा सके। इसके लिए इन स्ट्रेटजीज़ के इस्तेमाल को मद्देनज़र रखना ज़रूरी है। एक जुमले में पंद्रह से बीस अल्फाज इस्तेमाल करें। एक जुमले में सिर्फ एक ही आइडिया के बारे में बात करें। पच्चीस से पैंतीस अल्फाज पर मुश्तमिल लंबे और पेचीदा जुमलों को कम से कम इस्तेमाल करें ताकि पढ़ने और समझने में मुश्किल ना हो। अपने जुमलों में रिदम और दिलचस्पी पैदा करने के लिए इनकी लंबाई को तब्दील करते रहें। अपने जुमलों को एक्टिव वॉइस में लिखें। गैर मुहज़्ज़ब ज़बान के इस्तेमाल से गुरेज़ करें। मुबहम और गैर ज़रूरी अल्फाज को निकाल दें। नंबर चार, पॉजिटिव लैंग्वेज यानी मुस्बत अल्फाज का इंतखाब करना। अपना पहला तास्सुर मुस्बत देने के लिए पॉजिटिव लैंग्वेज का इस्तेमाल करना ज़रूरी है और इसका इस्तेमाल किस तरह से किया जा सकता है, आइए इनके बारे में जानते हैं। सादा और शाइस्ता ज़बान का इस्तेमाल करें। मनफी अल्फाज के बजाय मुस्बत अल्फाज का इंतखाब करें।
नंबर पाँच, प्रॉपर यूज़ ऑफ ग्रामर यानी ग्रामर का मुनासिब इस्तेमाल। अपनी बात को सही अंदाज से पहुंचाने के लिए जुमलों की बनावट ग्रामर के लिहाज से सही होनी चाहिए। सवाल लिखते हुए आपको proper subject, object, verb, adverb, noun और प्रोनाउन का सही इंतखाब करना चाहिए। नंबर छः, पंक्चुएशन यानी रमूज़ औकाफ। अपने अल्फाज के मायने को वाज़ेह रखने के लिए जुमले का आगाज़ कैपिटल लेटर से करें और फुल स्टॉप पर ख़त्म करें। चेक करें कि जुमला ज़्यादा तवील ना हो। अपने ख़यालात को पैराग्राफ्स की शक्ल में अलग अलग लिखें। अपने जुमलों में मुनासिब जगह पर कॉमास और फुल स्टॉप लगाएं। नंबर सात, टोन। बातचीत का अच्छा तासुर देने के लिए अपनी मुनासिब टोन का इस्तेमाल करना ज़रूरी है। जज्बाती रद्द-अमल ना दें। शाइस्ता और बाशऊर लहजा इस्तेमाल करें। मुनासिब दोस्ताना अंदाज़ अपनाएं। नंबर आठ, लेटर केस। अपनी क्यूरी का मुनासिब और मतलूबा जवाब लेने के लिए अपना कोई भी मैसेज कैपिटल्स या बड़े हरूफ तहजी में ना लिखें। ना ही सारा मैसेज स्मॉल लेटर्स में लिखना चाहिए, बल्कि रस्मी अंदाज को मैसेज में इस्तेमाल करें। नंबर नौ, प्राइवेसी यानी राजदारी। किसी भी किस्म की परेशानी से बचने के लिए दूसरों के मुतल्लिक किसी भी किस्म की मालूमात किसी और से शेयर ना करें। किसी का ईमेल एड्रेस या दीगर मालूमात किसी और को देने से पहले मुतल्लिका शख्स से इजाज़त ज़रूर तलब करें। नंबर दस, रीड बिफोर सेंड। किसी भी किस्म की गलत फहमी से बचने के लिए मैसेज भेजने से पहले एक बार पढ़ना ज़रूरी है। स्पेलिंग्स को एक बार लाजमी चेक करें। इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि आपका मैसेज वाज़ेह तौर पर मतलूबा पैगाम पहुंचा रहा है या नहीं। तमाम मैसेज को दो बार चेक करें। अपने लिखे हुए मैसेज को वसूल कुनिंदा की नज़र से पढ़ें। इससे आप उनको ज़्यादा मुअस्सर अल्फाज पर मुश्तमिल मैसेज भेज सकेंगे और गलत फहमियाँ और नामुनासिब तबसरों से बचने में भी मदद मिलेगी। नंबर ग्यारह, अपनी क्यूरी मुतल्लिका डिपार्टमेंट या शख्स को भेजें। अपनी क्यूरी का फौरी और मतलूबा रिस्पॉन्स लेने के लिए इस बात को यकीनी बनाएं कि आपने अपना मैसेज मुतल्लिका शोबा और शख्स को भेजा है। नंबर बारह, वेट फॉर रिप्लाई यानी जवाब का इंतज़ार करें। अपनी क्यूरी के जवाब के लिए कम अज़ कम 24 घंटे तक इंतज़ार करें। अगर एक दिन के बाद जवाब ना मिले तो एक शाइस्ता याद दहानी भेजें।